तो वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका। नमस्कार, मैं सी एस देवी आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से। तो चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज का ये सेशन है, इसको कंप्लीट देखिएगा। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से किस अभ्यारण्य में गोडेना वाटरफॉल स्थित है? तो गोडेना वाटरफॉल, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। सही आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है, उदयंती सीता नदी। ध्यान दीजिएगा, ओके। तो ये धमतरी जिला का देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए इसके संबंध में कि धमतरी जिला के जो है सीता नदी उदयंती टाइगर रिजर्व में छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य की सीमा पर गोडेना वाटरफॉल स्थित है और यह धमतरी से 130 किलोमीटर की दूरी पर करलाझार गांव में है। और इस वाटरफॉल में दोस्तों करीब 400 फीट की ऊंचाई से पानी जो है नीचे गिरता है। अगर वाटरफॉल दोस्तों जिला पूछेगा तो लगाइएगा धमतरी जिला, ठीक है। अभ्यारण्य पूछेगा तो सीता नदी उदयंती अभ्यारण्य लगाइएगा, ओके। तो ये सब ऐड करिएगा, आगामी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न ये है और आज का ये स्पेशल प्रश्न है, ध्यान दीजिए। हाल ही में चर्चित चगारो जीरा फूल या किस जिले का चावल है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिए दोस्तों, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है बलरामपुर, ओके। तो ये हम लोग का प्यारा छत्तीसगढ़ और ये आपका जो है ये बलरामपुर जिला, ठीक है। मैप का ज्ञान आपको होना चाहिए, ओके। चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो छत्तीसगढ़ का जो है, छत्तीसगढ़ में धान की एक किस्म चगारो जीरा फूल, ये जो है बलरामपुर जिला का जो है सुगंधित चावल है और ये काफ़ी प्रसिद्ध सुगंधित चावल है, ध्यान दीजिएगा। और उसी प्रकार आपको ये याद रखना है दोस्तों कि छत्तीसगढ़ की जो है प्रमुख औषधीय धान, जिनको मेडिसिनल राइस भी बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि इसमें आपका संजीवनी जो कि हाल ही में चर्चा में रहा, गठवन, भेजरी, आलवा, लाइचा, रिसारी, नाग केशलर, काली मुंच, महाराजी, बायसूर, करहनी है। और ये भी आपको याद रखना है, ऐड करना है दोस्तों कि जीरा फूल चावल, जिसे दोस्तों ये कृषि उत्पादन है, ठीक है, कृषि उत्पाद है, जिसे आपका 2019 में जीआई टैग मिला है, ठीक है। और उसी प्रकार नगरी दुबराज चावल है ना, ये भी आपका क्या है, कृषि उत्पाद है, है ना, चावल है। और 2023 में दोस्तों इसको क्या मिला है, जीआई टैग मिला है, ओके। और ये नगरी है ना, इसका जो नामकरण है धमतरी जिला के दोस्तों नगरी से हुआ है, ठीक है। ये सब ऐड करिएगा, ओके। और भी है, ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ में दोस्तों मुख्यतः सरना हो गया, महामाया है ना, बबलेश्वरी, दंतेश्वरी, पूर्णिमा, क्रांति, I R चौंसठ, छत्तीस, H M T, Ananda, Safari, Safari एक हज़ार दस, इंदिरा नाइन, दुबराज, विष्णुभोग, बादशाह भोग, जवाफूल इत्यादि किस्म के जो है धान उत्पादित किए जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको, इसको तो वैसे मैं कई बार बता चुका हूँ, फिर भी ऐड करिएगा, ठीक है। ये जितने भी पॉइंट यहाँ पर बताए गए हैं, ओके। चलिए ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, छत्तीसगढ़ में बीते वर्ष कितने लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी किया गया था? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों।
करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक सौ सात दशमलव पाँच तीन। ठीक है, ध्यान दीजिएगा एक सौ सात दशमलव तिरपन। चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो ये है कि छत्तीसगढ़ में दोस्तों बीते साल एक सौ सात दशमलव तिरपन लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी किया गया था और इस वर्ष दोस्तों अब तक जो है एक सौ तैंतीस दशमलव अट्ठासी लाख टन जो है धान की खरीदी है ना हो चुकी है, मीट्रिक टन है ये, ध्यान दीजिएगा। और जो कि बीते साल दोस्तों, बीते साल की तुलना में लगभग सत्ताईस लाख मीट्रिक टन अधिक है। और इस साल दोस्तों धान खरीदी की मात्रा जो है एक सौ चालीस लाख मीट्रिक टन जो है पार होने का जो है अनुमान है। और इसको ऐड करिएगा कि किसानों से दोस्तों प्रति एकड़ है ना, याद रखना है, प्रति एकड़ 21 क्विंटल धान की खरीदी किया जा रहा है। ओके, और भी है इसके संबंध में इसको ऐड करिएगा कि किसानों से दोस्तों चालू विपणन वर्ष में है ना 29 जनवरी तक एक सौ तैंतीस दशमलव अट्ठासी लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी की एवज में उन्हें अट्ठाईस हज़ार एक सौ चार करोड़ रुपए का जो है भुगतान किया जा चुका है। और ये है कि समर्थन मूल्य पर धान बेचने के लिए राज्य में छब्बीस लाख पचासी हज़ार किसानों ने अपना पंजीयन कराया है। ठीक है, तो ये सब है, इसको ऐड करिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है, देखिए हाल ही में चर्चित तीर्थग्राम तीर्था यह किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन दिया गया है। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, तो ये बस्तर में है। ओके, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो वही है तीर्थग्राम तीर्था दोस्तों बस्तर जिला के अंतर्गत ये चित्रकूट में स्थित है। और ये है कि मान्यता है कि जैन मुनि है ना, नदी किनारे की जो बस्ती में तीर्थंकरों की जो है आराधना करते जीवन व्यतीत करते थे और वही तीर्थग्राम अब जो है तीर्था कहलाता है। और ये भी ऐड करिएगा कि इस स्थल का जो उल्लेख है 1800 साल पहले दोस्तों ग्रंथ है ना, 1800 साल पहले के जो है ग्रंथ ब्रह्म पुराण में मिलता है। ओके, तो ये सब है, इसको ऐड करिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये है, देखिए हाल ही में चर्चित माँ शांता देवी गुफा किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। करेक्ट आंसर है दोस्तों option number C Dhamtari. Okay, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि भगवान राम जी से संबंधित कोई ना कोई प्रश्न आएगा ही, तो इसको भी ऐड करिएगा कि माँ शांता देवी गुफा ये धमतरी जिला के सिहावा में स्थित है दोस्तों। और माँ शांता भगवान राम जी की जो है बहन थी जिनका विवाह श्रृंगी ऋषि से हुआ था। ठीक है, ध्यान दीजिएगा श्रृंगी ऋषि जो है कौन थे, राम जी के जीजा थे। और सिहावा के समीप ही दोस्तों श्रृंगी ऋषि के आश्रम है और वहीं पर माँ शांता गुफा है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसको ऐड करिएगा। ओके, चलिए देखिए हाल ही में चर्चित गुप्तेश्वर धाम यह किस नदी के किनारे स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों।
करेक्ट आंसर है option number A Sabari. Okay, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो ये है कि छत्तीसगढ़ और उड़ीसा प्रांत के दोस्तों मध्य बहने वाली सबरी नदी, जिसे कोलाब नदी कहते हैं, इसके किनारे गुप्तेश्वर धाम स्थित है। और पौराणिक मान्यता है कि भगवान राम जी ने दोस्तों दंडकारण्य में अपने वनवास के समय है ना, इस दौरान इस गुफा में चातुर्मास व्यतीत करते हुए भगवान भोलेनाथ जी की जो है आराधना की थी। और इसी शिवालय के बगल में दोस्तों कारी गाय नामक प्राकृतिक गुफा है दोस्तों। और लोक मान्यता है कि भगवान राम, माता सीता जी और लक्ष्मण जी इसी गुफा में रहते थे। ओके, ऐड करिएगा और भी ध्यान दीजिएगा कि गुफा के भीतर एक छोटा शिवलिंग भी है दोस्तों, जिसके ऊपर लगातार चट्टानों से रिस कर दूधिया जल टपकता रहता है। इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, याद रखना है, इसीलिए इसे गाय की गुफा कहा जाता है। और ये ऐड करिएगा कि इस स्थल को छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में दोस्तों अमरनाथ गुफा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए खेलो इंडिया शीतकालीन खेल 2024 का शुभंकर किसे बनाया गया है? तो किसे बनाया गया है, ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, याद रखना एक हिम तेंदुए को। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए। तो यह है कि खेलो इंडिया शीतकालीन खेल का जो है प्रथम चरण पहली बार जो है केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में 2 से 6 फरवरी तक आयोजित किया जा रहा है। ठीक है, तो ये पहली चरण है, ध्यान दीजिएगा, पहला चरण कहाँ हो रहा है, लद्दाख में। और जो दूसरा चरण है 21 से 25 फरवरी तक दोस्तों गुलमर्ग जो कि जम्मू कश्मीर में है, यहाँ आयोजित किया जाएगा। और खेलो इंडिया शीतकालीन खेल 2024 का जो शुभंकर है दोस्तों एक हिम तेंदुओं के है ना, एक हिम तेंदुए को बनाया गया है। और ये ऐड करिएगा दोस्तों, इसे याद रखना है सीन ए सी, याद रखना है सीन ए सी या लद्दाख क्षेत्र में दोस्तों सान सान नाम दिया गया है। क्या, सान नाम दिया गया है। ठीक है, देखिए उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 के लिए किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित किया गया है? यहाँ पर ऑप्शन है, ध्यान दीजिएगा। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बारहवीं फेल। ठीक है, ध्यान दीजिए इसके संबंध में। तो यह है कि उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 की जो है घोषणा की गई है और ये विक्रांत मैसी और विधु विनोद चोपड़ा की जो है बारहवीं फेल को सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित किया गया है। वहीं रणबीर कपूर को दोस्तों एनिमल और आलिया भट्ट को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए बेस्ट एक्टर अवार्ड मिला है। ओके, और अंत में ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, किस जिले के औद्योगिक क्षेत्र सिरगिट्टी में बैलिस्टिक फैब्रिक प्लांट तैयार किया गया है? इसका जवाब दोस्तों आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में और हो सके तो डिटेल करिएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से। शुक्रिया दोस्तों। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। आप लोग के सपोर्ट के बिना ही हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। शुक्रिया।